हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। तो दोस्तों आज हम लोग जो टॉपिक कवर करेंगे वो है importance properties of good estimator. ये जो गुड एस्टिमेटर है ना, ये टॉपिक थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, तो अच्छे से समझ लेना, आप ही का फ़ायदा होने वाला है। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, छोटा सा टॉपिक है, फोर टू सिक्स मार्क्स में ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल सकता है। सो फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि यहाँ पे पहला पॉइंट हमने लिख रखा है गुड एस्टिमेटर के बारे में, क्योंकि हम लोगों को पहले पता होना चाहिए कि हम लोग टॉपिक एक्चुअल में कर क्या रहे हैं, किसके ऊपर हम प्रॉपर्टीज बता रहे हैं, गुड एस्टिमेटर होता कौन है। ठीक है, तो गुड एस्टिमेटर एक स्टैटिकल मेथड है, या इसको बोल सकते हैं कि एक स्टैटिकल फॉर्मूला है, जिसका हम लोग यूज़ करते हैं हमारे पॉपुलेशन के पैरामीटर को एस्टिमेट लगाने के लिए। जो भी हमारे पास सैंपल डाटा अवेलेबल होता है उसके बेसिस पे हम लोग पॉपुलेशन पैरामीटर्स का एस्टिमेट लगाते हैं कि ये चीज़ हो सकती है। तो एक स्टैटिकल मेथड है गुड एस्टिमेटर। ठीक है, I hope आपको फर्स्ट पॉइंट क्लियर है। चाहे whether you are estimating mean, चाहे आप उसका मीन पता कर रहे हो, एस्टिमेट कर रहे हो, उसका वेरिएंस एस्टिमेट कर रहे हो, उसका प्रोपोर्शन एस्टिमेट कर रहे हो, या कोई भी अदर पैरामीटर के बारे में आप लोग एस्टिमेशन लगा रहे हो, यहाँ पे उसके रिलेटेड बहुत सारी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ हैं जो कि एक गुड एस्टिमेटर में होनी चाहिए। ठीक है, तो हम लोग गुड एस्टिमेटर की कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करेंगे अब। जैसे कि फर्स्ट उसकी प्रॉपर्टी है कि अनबायसनेस होनी चाहिए, यानी कि भेदभाव नहीं होना चाहिए, proper point to point info होनी चाहिए। An estimator is considered unbiased. अब एक कोई भी एस्टिमेटर है उसको हम लोग कब बोलेंगे कि वो Unbiased है? अगर वो जो हमें डाटा प्रोवाइड कर रहा है वो ट्रू पॉपुलेशन, पॉपुलेशन का जो पैरामीटर है उसके इक्वल है। अगर वो इक्वल आता है तो हम लोग बोलेंगे ना कि वो Unbiased है, उसने कोई भी भेदभाव नहीं किया, उसने एक्चुअल जो डाटा है हमें वही बताया है। तो वही लिखा हुआ है, estimator is consider unbiased if an average, जो भी एवरेज एस्टिमेट्स वो प्रोवाइड करेगा, it provides estimate, वो हमारे ट्रू पॉपुलेशन पैरामीटर के इक्वल होंगे। ठीक है, पहली प्रॉपर्टी I hope आपको क्लियर है कि वो Unbiased होगा। सेकंड प्रॉपर्टी क्या है कि उसमें Efficiency होगी। जो हमारा गुड एस्टिमेटर है वो एक एफिशिएंट एस्टिमेटर उसको बोल सकते हैं, क्योंकि जो एक एफिशिएंट एस्टिमेटर है उसमें स्मॉल वेरिएंसेस होते हैं, जिसका मतलब होता है which means it provide estimate that are relatively close to true parameter, क्योंकि इसके अंदर स्मॉल वेरिएंस होते हैं। जैसे अब एक से लेके सौ के बीच में जो डिफरेंस है वो एक से लेके दस के बीच में कम हो जाएगा ना, तो वैसे ही हमें स्मॉल वेरिएंसेस के थ्रू बताता है, जिससे हमारे चांसेस जो ट्रू पैरामीटर के क्लोज होने के वो बढ़ जाते हैं। जैसे कि अब मेरा पॉइंट है जो मुझे एक्चुअल में पता करना है पॉपुलेशन का पैरामीटर, वो है फाइव।
ठीक है। अगर तो ये मुझे वन से लेके हंड्रेड के बीच का मतलब बता देगा कि इसके बीच में आपका पैरामीटर लाई करता है, यानी कि लार्ज वेरिएंस में बता देगा, तो मुझे वो फाइव तक पहुँचने में कितने बार ट्राई मारना पड़ेगा तब मैं फाइव पे जाके पहुंचूँगी, मुझे नहीं पता, ठीक है। बट अगर ये मुझे एक Sufficient नंबर बता देगा कि वन से लेके सेवन के बीच में स्मॉल वेरिएंस में बता देगा कि आपका ट्रू पैरामीटर लाई कर सकता है, ठीक है, स्मॉल वेरिएंस में इसने मुझे बता दिया, तो एक तरह से हमें close to the true parameter बताता है। अगर हम लोग अदर वर्ड्स में देखें तो ये हमारे जो स्प्रेड है या वेरिएबिलिटी है, जो भी हम लोग एस्टिमेट्स लगाते हैं उसको कम कर देता है, ठीक है। हमें छोटी इंफॉर्मेशन और उसके आसपास नज़दीक के जो भी ट्रू पैरामीटर्स होते हैं वो पता चल जाते हैं। मैथमेटिकली अगर देखा जाए तो ये जो एस्टिमेटर है ये एफिशिएंट है अगर ये अचीव कर लेता है Cramer Rao lower bound, Cramer Rao lower bound. तो ये हम अगर इस लेवल को अचीव कर लेता है तो इसको एक एफिशिएंट एस्टिमेटर माना जाता है मैथमेटिक्स में, ठीक है, विच जो कि रिप्रेजेंट करता है कि जो स्मॉलेस्ट पॉसिबल वेरिएंस है ना Unbiased एस्टिमेटर के बारे में, उसको ये पॉइंट यहाँ पे जो ये लेवल है वो डिफाइन करता है कि अगर ये लेवल इन मैथमेटिक्स, अगर आप एक कोई भी अच्छा एस्टिमेटर है वो इस लेवल को अचीव कर लेता है तो उसको एक अच्छा एस्टिमेटर रिप्रेजेंट किया जाता है इन मैथमेटिक्स की फॉर्म में, ठीक है। तो ये अगर आप लोग स्किप भी करना चाहो इस चीज़ को कर सकते हो, मैथमेटिक वाला यहाँ तक लिखना चाहो लिख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है कि एक अच्छा जो गुड एस्टिमेटर है उसमें क्या प्रॉपर्टी है कि वो Consistency ब्रेक नहीं करेगा, ठीक है, कंसिस्टेंट होगा। एक consistent estimator, a consistent estimator is one that convergence और to the true parameter as the sample size increase. जैसे जैसे सैंपल का जो हमारा साइज है इंक्रीज होता जाएगा वैसे वैसे एक जो कंसिस्टेंट एस्टिमेटर है वो हमें कन्वर्जेंस ट्रू पैरामीटर को कन्वर्ट करके बताता रहेगा। अदर वर्ड्स में बताया जाए तो जो हमारा एस्टिमेटर है वो become more accurate as you collect more data. जैसे जैसे वो, अब देखो अगर किसी चीज़ के ऊपर अगर हम महीने में एक बार काम कर रहे हैं और एक चीज़ है हम महीने के तीस के तीस दिन उस पर काम कर रहे हैं, तो कौन सा बेटर होगा जिसमें हम लोग थर्टी डेज वर्क कर रहे हैं पूरे कंसिस्टेंट है तो वही बेटर हो गया ना रिजल्ट। तो वही है, अगर एक अच्छा एस्टिमेटर है वो रोज़ उसके ऊपर काम करेगा, थोड़ा थोड़ा डाटा कलेक्ट करेगा तो वो मोर एक्यूरेट हो जाएगा, ठीक है। तो Consistency एक इसकी इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टी है गुड एस्टिमेटर की। उसके बाद सफिशिएंसी, Sufficient कह सकते हैं इसको एक तरह से हम लोग, क्यों Sufficient है, जो Sufficient एस्टिमेटर है ये हमारी जो भी रेलेवेंट इंफॉर्मेशन सैंपल डाटा से रिलेटेड होती है regarding with sample parameters of interest उसको कंटेन करके रखता है, कलेक्ट करता है डाटा को और प्रॉपरली एक जो पैरामीटर्स इसने पता करने होते हैं पॉपुलेशन के उसका एस्टिमेट लगाता है। पर ये नहीं है कि डाटा इसके पास है तो मिस यूज होगा। यहाँ पे लिखा हुआ है it does not lose any useful information, वो कोई भी ज़रूरी इंफॉर्मेशन को मिस नहीं कर सकता और गुम भी नहीं कर सकता, ये नहीं कह सकता कि मिसप्लेस हो गई, ठीक है। तो Sufficient बहुत ज़रूरी है। Sufficient एक इसेंशियल पार्ट है अगर हम लोगों को डिमेंशनैलिटी को रिड्यूस करना है अपने डाटा में, तो Sufficient एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी। जब भी हम लोग हमारी जो डाटा है या इंफॉर्मेशन है उसको प्रिजर्व कर रहे हैं, अपने पैरामीटर्स का एस्टिमेट लगा रहे हैं और हम लोग चाहते हैं कि हमारी डिमेंशनैलिटी जो है वो रिड्यूस हो, तो Sufficient उसमें एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है कि इसमें मिनिमम वेरिएंसेस होते हैं, कम वेरिएंस होता है। मिनिमम वेरिएंस प्रॉपर्टी क्या इंश्योर करती है कि जो एस्टिमेटर है वो मोर प्रिसाइज है। मोर प्रिसाइज यानी कि बेस्ट है, जिसको बोल सकते हैं Unbiased है, ठीक है, भेदभाव नहीं करता। कुछ Unbiased एस्टिमेटर्स भी होते हैं जो हमें चीटिंग करते हैं या गलत इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। तो जो मिनिमम वेरिएंस प्रॉपर्टी जो अगर किसी एस्टिमेटर में है तो इससे हमें ये आइडिया लग सकता है कि वो हमारे लिए अच्छा है, मोस्ट प्रिसाइज एस्टिमेटर है बाकी एस्टिमेटर्स के बदले में। It is desirable property, एक डिजायरेबल प्रॉपर्टी है for an estimator because it result in more accurate estimates. तो इसकी वजह से रिजल्ट्स बहुत अच्छे आते हैं। तो अगर किसी एस्टिमेटर के पास ये वाली प्रॉपर्टी वो यूज़ कर रहा है या उसने अपने मतलब सुविधा में दी है, तो that's mean वो एस्टिमेटर आपको बेस्ट रिजल्ट प्रोवाइड करने की कोशिश करेगा। उसके बाद नेक्स्ट क्या प्रॉपर्टी है, रोबुटनेस यानी कि मजबूती। A robust estimator is not highly sensitive to preserve of outliers or deviations from the underlying assumption. जो हमारा रोबस्ट एस्टिमेटर है ये not highly sensitive नहीं है, ठीक है, कि जो हमारी इंफॉर्मेशन को प्रिजर्व करेगा, ठीक है, डिविएशंस को देखेगा, तो एक अंडरलाइंग असम्पशन कह सकते हैं इसको। तो ये हमें एक रीजनेबल गुड एस्टिमेट्स जो हैं प्रोवाइड करता है, जबकि हमें उस चीज़ की एक्चुअल इंफॉर्मेशन यानी कि एक्चुअल डाटा भी नहीं पता होता। आपको ये पॉइंट यहाँ तक टफ लग रहा है, छोड़ देना, मत लिखना, यहाँ से लिख लेना रोबस्टनेस का। It provide reasonably good estimates, ये हमें एक रीजनेबली गुड एस्टिमेट्स प्रोवाइड करता है, जबकि even when the data does not exactly confirm, जो हमारे पास डाटा होता है वो एग्जैक्टली कंफर्म नहीं होता है, हम लोग अज्यूम करते हैं हमारे स्टैटिकल मॉडल्स के बेस के ऊपर। I hope ये भी प्रॉपर्टी आपको क्लियर होगी। नेक्स्ट क्या है, मेथड ऑफ मूवमेंट्स। ये इसकी एक प्रॉपर्टी है कि मेथड क्या है उसकी मूवमेंट्स का। This property is related to how the estimator is derived, कि जो हमारा एस्टिमेटर है वो कैसे ड्राइव करेगा, कैसे काम करेगा, किस मेथड को यूज करेगा। The method of moment estimator equate the moments of the sample distribution to those of the population distribution, कि वो अपने कौन से मेथड का यूज़ करके मीन वेरिएंस निकालेगा, हमारे सैम्पल डिस्ट्रीब्यूशन डाटा का कैसे यूज़ करेगा, कैसे पॉपुलेशन पैरामीटर को एस्टिमेट या फाइंड आउट करेगा।
तो ये सब उसके मेथड पे डिपेंड करेगा। तो ये जो अगर वो मेथड्स, मूवमेंट ऑफ मेथड्स को यूज़ करता है तो ये क्या करेगा, ये इसके काम को सिंप्लीफाई कर देगा। It simplifies the estimation process and often result in good estimator, और बदले में उसको अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। आफ्टर that next property क्या होती है एक अच्छे एस्टिमेटर में, uniqueness. A good estimator should provide a unique solution for estimating the parameter. Unique, अलग-अलग different different situation, different different solutions वो आपको प्रोवाइड करेगा। अगर अदर वर्ड्स में बोला जाए तो there should not be multiple conflicting estimate for the same parameter. अगर आपको एक चीज़ के बारे में बताना है तो वो आपको ऐसे नहीं करेगा शायद ये भी हो सकता है, शायद ये भी हो सकता है, शायद ये भी हो सकता है। ये क्या हो गया, मैंने तीन चीज़ें बताई, हो गई कन्फ्लिक्टिंग पैरामीटर्स, ठीक है। उसमें एक यूनिकनेस होगी, वो आपको एग्जैक्ट या मतलब एक या दो, ये नहीं कि कन्फ्लिक्ट आपको कर दिया कि आपको दस पैरामीटर्स बता दिए, इनमें से कोई भी हो सकता है, तो आप तो कंफ्यूज हो जाओगे, फिर आपको उस एस्टिमेटर को लेने का फ़ायदा ही क्या हुआ, ठीक है। तो अदर वर्ड्स में यही लिखा हुआ है कि इसमें मल्टीपल आपको प्रोवाइड नहीं किए जाएंगे, there should not be multiple conflicting estimates, ठीक है। बहुत सारे एस्टिमेट्स नहीं वो लगाएगा कि ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। नॉर्मल आपको सिंपल भाषा में समझाएगा, जैसे देसी लैंग्वेज में बोलते हैं कि आपको समझ आ जाए, ठीक है। ये तो नहीं है कोई अच्छा एस्टिमेटर वो इंग्लिश बोल के जा रहा है और सामने वाले समझ ही नहीं आ रही, तो फ़ायदा क्या भाई तेरी इतनी एजुकेशन का, है ना। तो सिंपल यूनिकनेस के साथ अगर आप उस चीज़ को प्रेजेंट कर पा रहे हो तो आप बेस्ट हो। अब इस पूरी वीडियो का ओवरऑल देख लो कि हमने क्या पढ़ा। इन प्रैक्टिस जो हमारा चॉइस है, जो हमने एस्टिमेटर की चॉइस चूज़ करना है, वो डिपेंड करेगी हमारी प्रॉब्लम के ऊपर कि हमारी प्रॉब्लम क्या है। Depend on specific problem and underlying assumptions जो भी हैं डाटा के रिलेटेड, उसके ऊपर हमारी जो एस्टिमेटर की चॉइस है वो डिपेंड करेगी कि हमें कौन सा एस्टिमेटर लेना है। Estimator may not possess all the properties जो है एस्टिमेट, कोई भी एक एस्टिमेटर ऐसा मुश्किल से ही मिलेगा जो हमने ऊपर देखी सभी प्रॉपर्टीज़ को यूज़ करता होगा, ठीक है। But it's important to balance and prioritise. आप ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि आपको उसको बैलेंस और प्रायोरिटाइज वो उन प्रॉपर्टीज़ को कैसे कर रहा है अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट्स। जैसे कि अब किसी जो केस है या सिचुएशन है उसमें कुछ प्रॉपर्टीज़ की ज़रूरत है और दूसरे में कुछ की है, तो अकॉर्डिंग टू सिचुएशन वो जिन प्रॉपर्टीज़ की ज़रूरत है उनका अगर यूज़ कर रहा है तो वो एस्टिमेटर बेस्ट है। आप अगर बोलो कि आपका केस एक है उसमें वो सभी प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करें, not possible. सभी प्रॉपर्टीज़ तो एक ही जगह अप्लाई नहीं ना होंगी, कोई सिचुएशंस के अकॉर्डिंग प्रॉपर्टीज़ यूज़ होती हैं, ठीक है। तो these properties based on requirement of analysis, जैसे भी अगर आपको डाटा एनालिसिस करने में उसको ज़रूरत पड़ेगी उसके अकॉर्डिंग प्रॉपर्टीज़ का यूज़ किया जाएगा। तो ये था इसका पूरा समरअप जो भी इस क्वेश्चन में हमने देखा। तो ये छोटा सा टॉपिक था बट इंपॉर्टेंट है और बच्चे इसमें हो जाते हैं कंफ्यूज, तो मैंने ट्राई किया है आपको एक्सप्लेन करने का। अब मुझे आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि आपको ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हुआ नहीं हुआ, क्या डाउट्स हैं, कुछ प्रॉब्लम है तो आप मुझे पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम, टेलीग्राम आप मैसेजेस कर सकते हैं, कमेंट्स में बता सकते हैं। और, और आपको इस के अलावा कौन से टॉपिक के ऊपर और वीडियो चाहिए जो आपको लगता है इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और वीडियो कहीं पे अवेलेबल नहीं है उस टॉपिक की, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उस टॉपिक पे वीडियो लाने की पूरी कोशिश करूंगी। तो दोस्तों मिलेंगे आपसे अपनी अगली वीडियो में, और इस, इस वीडियो के नोट्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाइएगा।